हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल तो आज मैं आपको नेक बिजाइन बनाना बताऊंगी तो उसके लिए मैंने 12 इंच लंबा कैनवास लिया है उस पर हम फोल्डेट साइड पर 11 इंच पर एक मार्क लगाएंगे और इस तरह से इसे मिला देंगे नेचे की तरब भी हम वन इंच छोड़कर इस तरह से एक लाइन ड्रो कर लेंगे और इसके हम लंबाई रखेंगे लगबग साड़े 11 इंच तो यहां पर डिजाइन की मैंने कटिंग कर ली है अब इन दोनों टुकड़ों को हम कपड़े पर पेस्ट कर देंगे अब इसके साइड्स को हमें फोल्ड कर देना है अब यहां पर मैंने दो कपड़े के टुकड़े लिया है एक पर हमने पेपर पेस्टिंग की है और दूसरा ऐसे ही रखा है अब उपर से इस पर सिलाई लगा देंगे और इसे फोल्ड कर देंगे अब हम इसे कुर्टे पर कुछ इस तरह से रखेंगे और सिलाई लगा देंगे अब इसे सिलाई लगा कर मैंने अटेश कर लिया है अब हम अंदर से एक्स्ट्रा फेब्रिक को कट कर लेंगे अब हम इसे अंदर की तरह इस तरह से फोल्ड कर देंगे और उपर सिलाई लगा देंगे तो यहाँ पर दोनों तरफ मैंने इसे सिलाई लगा कर तयार कर लिया है अब यहाँ पर मैंने यह पाइपिंग ली है इससे हम अटेश करेंगे कर दो कर देंगे अब जहाँ पर कॉर्नर आता है वहाँ पर आपको पटी को कुछ इस तरह से फोल्ड करना है तो यहाँ पर मैंने ये पाइपिंग अटेच कर ली है तो अब यहाँ पर मैंने दो इंचोड़ी एक पटी ली है इससे इस तरह से डबल फोल्ड करके उल्टी साइड पर हम सिलाई लगा देंगे अब इससे सीधी साइड पॉल्ड के कुछ इस तरह से इस पर मैंने प्रेस लगा दी है तो अब दूसरा पीस हमने जो तयार किया था उसका जो कैनवास दिख रहा है उस पर हम आउटलाइन ड्रॉ कर लेंगे अब हम इस पर 1.5 इंच की गैप देते हुए मार्क लगा देंगे अब इस पट्टी में से हम 3 इंच लंबी पट्टिया काट लेंगे अब हमने जो यहां पर यह मार्क लगाया है इस पर हमें इन पट्टियों को कुछ इस तरह से अटेच करना है अब इन सारे पट्टियों को मैंने दोनों तरप से जोड़ लिया है अब इस पर हम मोती अटेच करेंगे तो अब यहां सुई दागे की मदद से दोनों साइड्स को इस तरह से जोड़ते हुए इसमें हम एक मोती लेंगे और अटेच कर लेंगे तो अब हम बाके पट्टियों में भी इसी तरह से मोती लगा के तैयार कर लेंगे तो अब हमने जो डिया डिजैन रेडी किया था उस पर इसे कुछ इस तरह से अटेच कर लेंगे यहाँ पर मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा कर इससे फिक्स कर लिया है तो यह कुछ इस तरह से दिख रहा है और इसमें मैंने डोरी लगा कर इससे डेकोरेट किया है और यह नयक डिजैन तैयार है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेर करे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे थेंक्स पर वोचिंग